और तकरीबन आठ बाई दस का ये कमरा हमें बताया गया है। और ये जो तार है, सबसे पहले तो ये वायर जो देख रहे हैं आप, ये पूरा गीला है। इस वक्त हम खड़े हैं ओल्ड राजेंद्र नगर के ब्लॉक नंबर तेरह में। और ये आप ये सोचिए कि ये जो रास्ता है ये जाता है जहाँ पे बच्चे रहते हैं, ये सीढ़ियाँ हैं और यकीन मानिए कि नीचे, और ये जो एरिया है आप देखिए, अगर बारिश होती है तो यहाँ पे कोई ऐसा ब्लॉक नहीं किया गया है जिससे पानी अंदर ना आए। अगर थोड़ी भी बारिश होगी तो पूरा पानी अंदर आएगा और सीढ़ियाँ हैं तो पानी ऑब्वियस बात है वो नीचे जाएगा। तो अभी फ़िलहाल नीचे आइए। और तकरीबन आठ बाई दस का ये कमरा हमें बताया गया है। और ये जो तार है, सबसे पहले तो ये वायर जो देख रहे हैं आप, ये पूरा गीला है, यहाँ से पूरा पानी है और यहाँ पे ये वायर है, ये अर्थिंग दी हुई है। थोड़ा और आगे बढ़ेंगे तो ये किचन है। पहले तो हमें घुसने के साथ समझ में नहीं आया कि ये किचन है या क्या है, लेकिन यहाँ पे बच्चे इस तरीके से रह रहे हैं। फ़िलहाल यहाँ जो बच्चे रहते हैं वो जा रहे हैं पैक करके सामान, क्योंकि पानी आता है जिससे उनको दिक्कत होती है। और तो और इसकी सीलिंग देखिए, सीलिंग भी बहुत लोअर लेवल पे। ये बेसमेंट का घर है। ये जो तीन कमरे हैं यहाँ पे, कमरे क्या है, आप डब्बा कह सकते हैं इसको। ये तीन यहाँ पे कमरे बनाए गए हैं, नाम दिया गया है इनको कमरे का। और यकीन मानिए एक एक फ्लैट से, एक एक बच्चे से पच्चीस से तीस तीस हज़ार रुपये यहाँ पे लिए जा रहे हैं। ये किचन है और किचन के ठीक बगल में ये वॉशरूम है जिसमें बच्चे अपने रोज़मर्रा के जो काम है वो करते हैं और उसके बाद वो पढ़ाई के लिए निकलते हैं। मतलब इतना आसान नहीं है। पहले घर में जद्दोजहद, जहाँ वो रह रहे हैं वहाँ पे परेशानी फेस करो, उसके बाद फिर बाहर निकलो जहाँ पे पढ़ाई करो। कोचिंग में भी वही हालात हैं। एक एक बेंच पे, मतलब आप ये सोचो कि जिसमें दस बच्चों की बैठने की जगह है वहाँ पचास पचास बैठ बच्चे बैठते हैं और उनको उसी हालत में पढ़ना पड़ता है, क्योंकि बड़ा अधिकारी बनना है, माता पिता के सपने हैं, उनको भी पूरा करना है। आगे बढ़िए, ये एक रूम है जहाँ ये बच्चे भी खड़े हैं। फिलहाल कुछ बच्चों का सामान पैक हो चुका है घर जाने के लिए। ये सामान इन लोगों ने अपना अपना पैक कर रखा है, क्योंकि अब यहाँ पे रहना मुश्किल है। क्योंकि परेशानियाँ अगर एक परेशानी तक सीमित रहे तो सही है, लेकिन जब परेशानी आपकी जान पे बन जाए तो शायद वहाँ से निकलना ही बेहतर है। और यही कारण है कि बच्चे निकल रहे हैं। एक मेज़ यहाँ पे, एक टेबल दी गई है और एक सिंगल बेड दिया गया है बच्चों के लिए। सोइए, पढ़िए, बैठिए, आपको जो करना है वो कीजिए। कहीं से वेंटिलेशन के नाम पे। और ये ये पीछे आप ये देखिए, जो वॉल जो चिपकाए हुए हैं, ये टेप जो आता है, जो कार्टन वार्टन जिससे हम चिपकाते हैं, ये टेप से चिपकाए गए हैं। और इसी में इन लोगों ने मैप हो, पढ़ाई के जो भी मटेरियल्स होते हैं इनके, वो सारी चीज़ें ऐसी हैं। और मुझे लग रहा है कि ये तो शायद पत्थर ही है, फ़िलहाल यहाँ पे ये पत्थर बनाए गए हैं। और ये छोटी सी जो बेड है, इसी पे सोना है, इसी पे पढ़ना है। फ़िलहाल सब कुछ बैग एंड बैगेज इनका पैक है, ये बच्चे यहाँ से जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं क्योंकि दो और कमरे हैं यहाँ पे। एक ये कमरा आपने देखा, इधर आइए।
एक और एक कमरा है यहाँ पे, यहाँ भी बच्चों का सारा सामान पैक है। ये ये किताबें हैं और आप ये सोचिए ये तमाम नोट्स और किताबें इकट्ठा करने में कितना समय लगता होगा एक स्टूडेंट को, क्योंकि चार साल पाँच साल बहुत कम ही ऐसे बच्चे होते होंगे जिनका शायद फर्स्ट अटेम्प्ट में निकलता होगा। ये पाँच साल चार साल की ये पूरी मेहनत है जिसको समेटना है। एक ऊपर में सीलिंग फ़ैन, एक यहाँ पे कॉर्नर में पंखा लगाया गया, यहाँ भी वही हालत है, एक सिंगल बेड है, एक सिंगल बेड है और ये कबर्ड यहाँ पे दिया हुआ है। मतलब पूरी तरीके से किसी तरीके से जुगाड़ करके ये बच्चे यहाँ पे रह रहे हैं और हर दिन एक चैलेंज फेस करना है। कभी पानी, दिल्ली की देखिए किस्मत देखिए, कभी पानी है तो दिक्कत, पानी नहीं है तो दिक्कत, ये है दिल्ली की किस्मत। एक और ये कमरा है, यहाँ पे थोड़ी वेंटिलेशन की जगह तो दिखी है, ये थोड़ा सा वेंटिलेशन है, लेकिन जालियाँ ऐसी लगी हुई हैं कि हवा, क्योंकि यहाँ पे जो गलियाँ हैं वो बहुत कंजेस्टेड है, तो कितनी हवा आती होगी आप ये सोचिए। ये रहते हैं हमारे कल के जो बड़े अधिकारी हैं, देश के सबसे बड़े अधिकारी बनने का जो एक चैलेंज है, एक चुनौती है, वो यहीं से शुरू होती है, यकीन मानिए। एक और कमरा हमें दिखा है, यहाँ पे तो बेड भी नहीं है, ये जो फोल्डिंग्स आते हैं ये बेड आप फोल्ड कर सकते हैं, ये वो बेड है। एक यहाँ पे देखिए, यहाँ भी सामान पैक किया हुआ है इनका, एक ऊपर में पंखा, एक एग्जॉस्ट। ये रूम है जहाँ पे बच्चे पढ़ते हैं और कितना चैलेंज है। और हर दिन समझिए कि शायद हम यहाँ पे, जैसे हम दो मिनट के लिए अंदर आए हैं, हमें यहाँ पे सफोकेशन फील हो रहा है, हम शायद यहाँ बहुत देर तक नहीं खड़े। एक तो बेसमेंट में ये घर है, आप सोचिए तकरीबन दस सीढ़ियाँ उतर के हम नीचे आए हैं, बेसमेंट में ये घर बनाया गया है, ये घर का नाम दिया गया है जिसमें बच्चे रहते हैं। और इसी तरीके से बेसमेंट में यहाँ पे लाइब्रेरी चल रही है, बेसमेंट में कोचिंग चल रहे हैं। जो छात्र हैं वही बताएंगे कि कैसे इस तरीके से रहना कितना मुश्किल है, ऐसे रह पाना, क्योंकि हम तो दस मिनट में हमारी हालत बुरी हो गई।
जी बिल्कुल, मैं भी आपके साथ ही बाहर से आया हूँ और मैं खुद फ़ील कर सकता हूँ कि ये रूम पहुँचते ही कितना स्टिंक कर रहा है और सफोकेशन में फ़ील कर रहा हूँ। जबकि मुझे भी एक्सपीरियंस रहा है यहाँ की बेसमेंट की लाइब्रेरीज़ में पढ़ चुका हूँ। एंड अभी मैं जैसे पहुँचा यहाँ पे हम दस लोग ही हैं और यहाँ पे कई सारी लाइब्रेरीज़ हैं जो इतने ही एरिया में कम से कम पचास लोगों के लिए सीट्स बनाती हैं और पचास लड़के वहाँ पे पढ़ते हैं, रेगुलरली पढ़ते हैं क्योंकि वो UPSC एस्पिरेंट है and they are so you know concern about their career. तो वहाँ पे क्या कंडीशन होती होगी, मैं खुद यहाँ फील कर रहा हूँ कि सफोकेशन का और स्टिंकिंग का और बाकी चीज़ें आप बैकलॉग्स आप देख ही रहे हो किस तरह से।
ये ये जो बिजली के जो वायर्स हैं, ये सब जो खुले हुए हैं, आ, ये जो ओनर्स हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है कि ये बेसिक जो नीड्स है वो कम से कम प्रोवाइड की जाए?
ऑब्वियसली एक ह्यूमनली उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल बनती है, चाहे वो लॉज जानते हो या ना जानते हो, एटलीस्ट ह्यूमनली उनको ये चीज़ ज़रूर सोचना चाहिए कि मैं जिस तरह से रह रहा हूँ एटलीस्ट वे भी, ये नीचे भी एक कोई एक इंसान ही रह रहा होगा जो एक टेनेंट है और बाहर से आया हुआ है और एटलीस्ट एक ह्यूमनली जो एक रिक्वायर्ड उसको फैसिलिटीज़ है उसको मिलनी चाहिए कि हाँ भाई एक ठीक ठाक हवा उसको सांस लेने की जगह मिलनी चाहिए, उसको पानी की ठीक ठाक व्यवस्था रहनी चाहिए, एटलीस्ट ठीक ठाक हाइजीनिक जगह होनी चाहिए जहाँ पे एटलीस्ट
हाँ। मतलब ये हाइजीन एक बड़ा मुद्दा है क्योंकि जब बच्चे सही नहीं रहेंगे, सेहतमंद ही नहीं रहेंगे तो पढ़ाई लिखाई कैसे करेंगे?
एग्जैक्टली
क्योंकि घर से आप यहाँ से वो निकल रहे हैं, फिर जहाँ पे कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ना है वहाँ पे भी वही हालत है, वहाँ पे भी कोई आपको बहुत फैसिलिटी नहीं दी गई है, वहाँ भी बेसमेंट में ही क्लास करा रहे हैं।
या वही वही मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ कि affordability depends on your personal you know choice. तो आप पैसे खर्च करोगे तो ऑब्वियसली यहाँ पे फैसिलिटीज़ मिल सकती हैं, लेकिन एटलीस्ट एक बेसिक मिनिमम क्राइटेरिया होना चाहिए, चाहे लेजिस्लेशन के थ्रू या फिर एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू, कि एटलीस्ट एक गरीब जो बहुत मिडिल क्लास का लड़का है वो भी अफोर्ड कर सके बिना कंप्रोमाइज़ किए अपनी पर्सनल और उसकी जो बेसिक एम्यूनिटीज़ को कंप्रोमाइज़ किए बगैर, उसके जो ह्यूमन राइट्स हैं उसको कंप्रोमाइज़ किए बगैर।
लोअर में।
सांस लेना, पानी पीना, ये तो बेसिक ह्यूमन राइट है, not just in India, around the world. तो
आपको लग रहा है कि ये जो पूरा एक नेक्सस होता है, ओनर, बीच में मीडिएटर आते हैं, जो ब्रोकर आते हैं, और ख़ासतौर पे जो बच्चे यहाँ की लोकेलिटी से नोन हैं, जिनको पता है, लेकिन जो बच्चे बाहर से आते हैं उनको पता ही नहीं होता है, मनमाना भाव जिसको लगता है कि आलू प्याज की तरह हम बेचे जा रहे हैं, लग रहा है ऐसी चीज़ें बच्चों के भविष्य के साथ हो रही हैं?
मैम बिल्कुल ये होती आ रही हैं और होती रहेंगी, क्योंकि जैसे हम तो काफ़ी टाइम हो गए यहाँ पर, तो हमें पता है कि यहाँ पर किस तरीके से नेक्सस क्रिएट करके बैठे हैं। और ब्रोकर का आपस में होता है कि हमें इतना ब्रोकरेज चाहिए चाहिए। जैसा आप गए किसी के पास, कोई रूम आपको पसंद आया, तो आप जैसे सपोज उसका रेंट ट्वेंटी थाउजेंड है, तो अगर उसमें ब्रोकरेज
ये फिलहाल देखिए ये दिल्ली है जहाँ पे आ, बहुत दावे किए जाते हैं कि 24 घंटे बिजली होगी, लेकिन ये तो बिल्कुल लाइव ही हम दिखा रहे हैं कि एक तो कंडीशन यहाँ है ना तो हवा पानी की अलग दिक्कत, ऊपर से अब बिजली की भी। तो आ, हम रिकॉर्ड में हैं अभी फ़िलहाल। हाँ
मैम देखिए यहाँ पर जैसे क्या होता है, जो नए बच्चे आते हैं ना, उनसे जो भी रेंट मांगा जाता है वो जैसे उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता, वो नए होते हैं, क्लासेस स्टार्ट होने वाली होती हैं, तो वो घर से अच्छा खासा पैसा लेकर आते हैं। यहाँ पर अगर जो ओनर या लैंडलॉर्ड वगैरह हैं वो बोलते हैं कि बीस हज़ार चाहिए, जो कि रूम वास्तविकता में बारह तेरह सौ ऊपर का नहीं होना चाहिए, तो वो आराम से पैसे देते हैं। उनकी वजह से जो बच्चे पुराने हैं या फिर जो अफोर्ड नहीं कर सकते, उनको काफ़ी दिक्कत होती है यहाँ पर सस्टेन करने में। तो सबसे बड़ा तो ये नेक्सस जो क्रिएट कर रखा है ओनर और लैंडलॉर्ड ने कि आप लोग इससे नीचे नहीं आओगे, जितना हो सकता है मैक्सिमम से मैक्सिमम उनसे बच्चों से लेना है, क्योंकि बच्चे जब पे करते हैं तो पेरेंट्स को उन पर भी दिक्कत आती है, तो पूरा एक सर्किल जो है पूरा डिस्टर्ब होता है, एक चेन है पूरी ये। अब इनका तो इनका फ़ायदा हो रहा है क्योंकि यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड वगैरह वो यहाँ रहते ही नहीं है, और ना और ये कैश में पेमेंट लेना ज़्यादा पसंद करते हैं, ना कि ऑनलाइन। ऑनलाइन के लिए बहुत लोग मना कर देते हैं कि कैश में आप हमें दीजिए।
ये सारी पूरी डिटेल आ जाए।
हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली। तो यही चीज़ है, पूरा मतलब नेक्सस जो है जब तक इसमें छोटे से लेकर बड़ा हर कोई शायद मिला हुआ है, तो है। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी एक एक की आठ आठ सात सात बिल्डिंग्स हैं पूरी। और आज के टाइम में मतलब अगर आप कहीं भी ऑफिसर हैं कुछ भी हैं तो फिर इस तरीके से आपके पास इनकम कहाँ से आ रही है कि आप इतने परचेजिंग कर पा रहे हैं, तो ये भी एक सोचने वाला मुद्दा है।
हाँ।
तो यहाँ पर मेरा मानना यही है कि थोड़ा एक ऐसी मीटिंग्स या फिर ऐसी कमेटी बननी चाहिए।
एक प्रॉपर एक वो रूम कमेटी बननी चाहिए जो स्टूडेंट्स को कितना पैसा देना चाहिए और कितना सही है, कितना जायज़ है।
एग्जैक्टली, यहाँ पर मतलब एक एक बेसिक चीज़ होनी चाहिए कि हाँ इतने में आप सस्टेन कर सकते हो। वो बाकी आपकी देखिए आप लग्जरी में अगर जाएंगे तो उसकी कोई लिमिट नहीं होती है, लेकिन एक बेसिक चीज़ भी अब आपने देखा ना कि ग्राउंड बेस बेसमेंट पे बच्चे किस तरीके से रह रहे हैं। यहाँ करंट के लिए आपने देखा है अर्थिंग का वायर लगा हुआ है और कुछ नहीं पता मतलब यहाँ पर कब क्या सिचुएशन होती होगी। और आप जैसे अभी दस मिनट से आप आए हैं तो आप यहाँ पर रुकने में आपको दिक्कत होने लगी है। तो यही कहना है कि थोड़ा सा ये जो नेक्सस वाला है इस चीज़ पे भी ध्यान दिया जाए और कमेटी अच्छे तरीके से इसको काम करेगी तभी कुछ हो पाएगा, अदरवाइज़ ये लोग तो अपना प्रॉफिट ओरिएंटेड हैं। ये ईस्ट इंडिया कंपनी भी इनसे ज़्यादा अच्छी थी, एटलीस्ट कुछ तो वो करती थी, लेकिन ये लोग तो सिर्फ और सिर्फ हमें मतलब जिंदा बस लेना जानते हैं, मतलब बस ब्लड छोड़ रखा है और बाकी सब चूस लिया है इन्होंने।
बस लेना और मुझे लगता है ये सिर्फ एक जगह की, हमने तो सिर्फ एक कमरा दिखाया है, एक फ्लैट दिखाया है जो बेसमेंट में चल रहा है। ऐसे कितने फ्लैट्स हैं, कई जगहों पे लोगों ने अभी बंद कर दिया है, कई बच्चे यहाँ से चले गए हैं। लेकिन ये हकीकत सिर्फ ये ओल्ड राजेंद्र नगर की नहीं है, चाहे आप मुखर्जी नगर चले जाएं, शादीपुर चले जाएं, करोल बाग, जो भी स्टूडेंट्स वाले जो इलाके हैं जहाँ पे UPSC के बच्चे पढ़ते हैं, दिन रात लगे रहते हैं, वहाँ की यही हालत है। जो बच्चे अफोर्ड कर लेते हैं वो अच्छे जगह रहते हैं, लेकिन जो लोअर मिडिल क्लास से आते हैं, जिनके पास कोई किसान के परिवार से है, कोई नॉर्मल सरकारी कर्मचारी का बच्चा है, उनके लिए मुश्किल है। तो वैसे में फ़ायदा उठाते हैं ये नेक्सस वाले लोग, ओनर उठाते हैं, ये जो मीडिएटर हैं, जो ब्रोकरेज है वो उठाते हैं। और ज़ाहिर तौर पे सरकार से लेके जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उनको इस वक्त आगे आना चाहिए, इन छात्रों की समस्याओं को समझना चाहिए, ताकि क्योंकि भविष्य यही छात्र हैं, आज ये इस तरफ है लेकिन कल को ये भी उस तरफ ही होंगे। ये समझने की बात है, सोचने की बात है।